उपस्थित धर्म प्रेमी श्रद्धावान जिज्ञासु भाइयों तथा सुशील बहनों, इन दिनों हम भावनाओं की चर्चा कर रहे हैं। कल हमने कौन सी भावना देखी? अशुचि भावना कल देखी। परसों कौन सी देखी थी? अन्यत्व भावना देखी थी। ये बारह भावना हमारे ज़िंदगी का बहुत बड़ा धन है। अंतिम समय में भी ये भावना खाली फेर लो तो न जाने कितने भाव बदल जाएंगे और कहाँ से कहाँ हमारी ज़िंदगी सुधर जाएगी। तू समझ मना विचार करुणी पाही, तव जीव लग कोणी नाही।
विचार तव जीवलग
तुझ सोडविना मात पिता धनदारा,
तुझ तू ऐक भावना बारा.
आज की हमारी आश्रय भावना है, वो कहती है मोहाची मदिरा न्यारी, मोह बोला
मोहाची मदिरा न्यारी,
विषयांची फक्त चाकरी, विषय
विषयांची फक्त चाकरी,
हा डाव तुझा घडोघडी फसणारा, ऐक भावना बारा, तू समज मना विचार।
घडोघडी फसणारा, तू बारा हा समज मना विचार करुणी पाही, तव जीवलग कोणी नाही.
वैसे देखो हम सब अकेले हैं, हमारा शरीर में बुखार आ जाए तो कोई दो डिग्री बुखार दूसरा कोई ले नहीं सकता, हमारा ही हमको भुगतना पड़ता है। हमारी मृत्यु के समय हमारे साथ चिता में कोई जलने के लिए नहीं आता, चाहे बीमारी हो, चाहे मौत हो, चाहे जैसा संकट हो, जिसका उसको ही सहना पड़ता है। और ख़ास तौर पर मोहनीय कर्म ही आदमी को आश्रय भावना की ओर ले जाता है। एक उदाहरण दिया करते हम लोग कि जैसे मान लो एक हौद के नीचे बाल्टी रखी है, बाल्टी में पानी आ रहा है, अब उस पानी को बंद करना है तो कैसे करेंगे? अगर किसी पागल को कहो तो वो कहेगा कि पानी को निकालो, मग्गे से पानी बाहर निकालते जाओ, बाल्टी कम हो जाएगी, पानी कम हो जाएगा। पर ज्ञानी लोग कहते नहीं, पहले क्या करना पड़ेगा, नल बंद करना पड़ेगा। दूसरा वो पानी को निकालना पड़ेगा बाल्टी में से, और तीसरा वो बाल्टी सुखानी पड़ेगी। तीन बातें होती है, आश्रव, संवर और निर्जरा। ये तीन बातें हमारे नव तत्व में भी आती है और हमारे तत्वार्थ सूत्र में भी आती है। हर जगह प्राइमरी स्टेप पर हमने ये बातें सीखी हुई है, संवर, निर्जरा और मोक्ष। नहीं, आश्रव, संवर और निर्जरा। आश्रव यानी पानी का आना, संवर यानी नल का बंद होना, ये संवर, और निर्जरा जो पानी आ गया है उसको बाहर निकालना, इसका नाम निर्जरा।
रोकना।
तो आश्रव होता है किस कारण से? मोह के कारण से। मोह किसकी चीज, किस चीज़ का होता है? पांच इंद्रियों का मोह होता है। खाने का मोह होता है, देखने का मोह होता है, सुनने का मोह होता है, कई प्रकार के मोह हमारे मन में जागते हैं और उस समय हम क्या करते हैं, कर्मों को अपनी तरफ खींच लेते हैं, कर्मों का संग्रह बढ़ा लेते हैं।
परिवार।
भगवानों, इस तरह से हम लोग क्या करते हैं, आश्रव के द्वार को खुला कर देते हैं पांच इंद्रियों के द्वारा। इसी तरह से पांच हमारी आ, हिंसा, चोरी, झूठ, अब्रह्म और संग्रह, ये पांच कारणों से भी हमारे पास मोह कर्मवश कर्म इकट्ठे होते हैं। तीन गुप्ती का हमने पालन नहीं करी तो भी कर्म हमारे इकट्ठे होते हैं। इस तरह से कई प्रकार से कर्म हमारे पास आते हैं और ख़ास तौर पर मिथ्यात्व, प्रमाद, कषाय और योग। मिथ्यात्व होता भी एक एक के ऊपर चाहे जितना बोल सकते हैं, पर मिथ्यात्व, प्रमाद, कषाय और योग, ये पांच इंद्रिय, पांच के द्वारा भी बहुत ज़्यादा कर्म हमारे पास इकट्ठे होते हैं। आज की हमारी आश्रय भावना कहती है आते हुए कर्म, उसका नाम क्या है?
आश्रव।
आश्रव। आसमंताश्रव, चारों तरफ से जो झरता है हमारी तरफ, उसको आश्रव कहते हैं। ये आश्रव जब हमारे ज़िंदगी में चालू हो जाता है, हम सोचते क्या रा पचकान करना, क्या रा कहीं आया कहीं कोनी हो, चौमासा तो यू आवे यू जावता रे, मार साहब धंधो छे कहीं कहीं केवता रे, पण आपल्याला तर काही आपला पद्धत रेवनो। इस तरह से हम क्या करते हैं, आश्रव के दरवाजे खोल देते हैं और ज़्यादा हमारे आत्मा के ऊपर कर्मों का झरना चालू हो जाता है। जैसा नल का पानी बाल्टी में आता है, ऐसे कर्मों का पानी हमारे आत्मा के ऊपर चढ़ते जाता है। भगवानों, आश्रव द्वारा हमारे लिए न जाने कितनी बातें अपने आप हमारे आप कहते मैं तो कई करियो कोनी, पर मने इतनी सजा क्यों मिली? कई तरी करिए तू जरे सजा मिली, बिना किए किसी को कुछ मिलता नहीं है।
नहीं।
विषय योग में काहे जीवन बिताए, मृग तृष्णा में मन भटकाए, गया वक्त तेरे पास न आवे, गया वक्त तेरे साथ न आए, कर ले चाहे, कर ले चाहे तू यतन घनेरे,
रटले प्रभु को
सांझ सवेरे, रहे दिन।
बीत
ये दिन तो बीतते जा रहे हैं, हर दिन के साथ हम कितने कर्मों की पोटली बांध सकते हैं ये तो जिसका उसको ही पता है। कैसी भावना है, कैसा वर्तन है, कैसा बोलना है, इसके ऊपर कर्म इकट्ठे होते जाते हैं और वो कर्म जीव को भुगतने पड़ते हैं। भगवानों, कभी-कभी हमारी छोटी सी असहनशीलता कितना बड़ा दंड हमको देती है। बाप बेटे ने दीक्षा ली थी, बाप ने भी दीक्षा ली और बाप ने ली तो बेटे ने भी दीक्षा ले ली, पर दीक्षा लेने के बाद तो उसका जी घबराने लग गया। उनको ये तो बंधन नको बाबा, नहीं चाहिए। इस तरह से उसने क्या कर दिया, दीक्षा को छोड़ दी। दीक्षा के ओघे पात्रे तो पिताजी महाराज साहब को दे दिए और स्वयं पेड़ के नीचे सो गया। रात को वह डाकू आए, डाकू ने उसको पकड़ा और कहा तेरे पास जो है वो सब मुझे दे दे। तेरे उसने कहा मेरे पास कुछ नहीं है। डाकुओं ने उसको इतना मारा, इतना मारा, इतनी उसकी फजीहत की कि बेचारा वहीं पे सबे सवेरे तो दीक्षा छोड़ी और रात को क्या हो गया, मर गया।
शरीर छोड़ा,
रात को मर गया और उसको कड़ी धूप में मालिक ने खड़ा किया था। इतनी तो प्यास लगी थी, इतनी भूख लगी थी और कड़ी धूप में उसको मालिक ने क्या कर दिया, हाँ, तो वो कौन बन गया था? भैंसा बन गया था। भैंसा मरने के बाद क्यों, आदमी कौन था? वो आदमी था, और मरने के बाद क्या हो गया?
तिर्यंच
भैंसा बन गया। और भैंसे को मालिक ने धूप में खड़ा किया, उसके ऊपर धूप आई, वो धूप निकाली नहीं उसने, और वो छाव में उसको लेकर नहीं गया, और वो खड़ा रहा, वहीं पे खड़ा था। उसको इतनी वेदना हो रही थी, इसकी अपेक्षा तो मैं दीक्षा में था वो अच्छा था, पर ये क्या झंझट हो गई, इतनी प्यास, इतनी भूख, इतनी धूप, ये कैसे सहन करे। और पिताजी महाराज साहब को पता चला कि मेरे बेटे ने मेरे साथ दीक्षा ली थी और उसने दीक्षा छोड़ दी, वो कहाँ होगा। उनको पहला जन्म याद आया। महाराज साहब ने ध्यान किया, ध्यान में पहला जन्म याद आया कि मेरा बेटा तो भैंसा बना हुआ है। तो वहाँ वे वहाँ पे गए, और मोह कर्म देखो कैसा होता है। वो वहाँ पे गए जहाँ भैंसा धूप में खड़ा था, उसको पहले छाँव में ले जा कर के बांधा, उसको पानी पिलाया, साधु थे वो, फिर भी ममतावश सब कुछ किया। और उसके बाद उसको कहा कि बेटे पहला जन्म याद करो, अगर साधु बन के सहन करते तो आज ये घड़ी तुम्हारे पास नहीं आती।
नहीं आती।
उसने जब पिताजी के वचन सुने, पहला जन्म उसको याद आ गया, कितना अच्छा था, कितना बढ़िया था, वहाँ मैं रहता तो क्या बिगड़ता, दीक्षा छोड़ के क्या पाया मैंने, ये झंझट, ये झंझट पाई मैंने। और उसने क्या किया, उसी दिन से अन्न पानी का त्याग कर दिया, पचकान किए, और उसके बाद वो देवलोक में गया। भगवानों ऐसे बहुत सारे प्रसंग भगवान महावीर ने हमको बताए हैं। मोह कर्म के वश आदमी कहाँ से कहाँ पहुँच जाता है, इंद्रियों के वश होकर के। हिंसा, असत्य, अचौर्य, चौर्य, ब्रह्मचर्य, अब्रह्मचर्य और संग्रह, इसके पीछे आदमी रात दिन कर्म बांधता है। भगवानों इस तरह से हमको आश्रय द्वार से कैसे रोकना चाहिए अपने आप को, वो सारी बातें चौमासे में व्याख्यान में सुनने को मिलती है। सबको चाहिए आश्रय, पुण्याश्रय भी होता है और पाशा पापाश्रय भी होता है। पाप करने में भी करके भी कर्म इकट्ठे होते हैं और पुण्य करके भी कर्म इकट्ठे होते हैं। अब हम लोग गोरक्षा करते हैं, गोरक्षा के अंदर गाय का पेट भरता है, गाय की छुरी छूटती है, सारी बातें अच्छी है, पर ऐन पक्षी के दिन चारे की गाड़ी जब वहाँ आती है तो पूरा शरीर सिहर जाता है। आपे तो पक्षीरा दिन लीलो ती भी नहीं खावा आणि तो घास आज पक्षीरा दिनाठे आयो है, इरा निमित्त कौन बन्या, आपे बन्या। इस तरह से आदमी पाप, पापाश्रव तो करता ही है, पुण्याश्रव भी करता है, पुण्य की कमाई करता है, पर आश्रव के द्वारा, पाप के द्वारा पुण्य कमाता है।
पुण्याश्रव।
भगवानों, हमें चाहिए कि हम आश्रव द्वार को रोकने का काम करें। अभी हमारे साध्वी जी ने आपसे क्या मांगी है?
सामायिक।
सामायिक मांगी है। सामायिक में किसी भी प्रकार का कोई कर्म बंध होता नहीं। कोई गलत विचार करते बैठे हो तो बात अलग है। सामायिक हुआ पछे इति शिरसई करूलान इस्तो साफ करूलान यो तो बात अलग है। पर अगर आपने कर्म बंध नहीं किए तो सामायिक मुक्ति की दाता है। सामायिक बूढ़े पा बुढ़ापे का बहुत बड़ा धन है। और हमारे यहाँ पे तो बहनों को आदत पड़ गई है, सवेरे उठ करके सामायिक ले लेती है, दो दो सामायिक कर लेती है, तब तक बहू का यहाँ काम नाश्ते पानी का होता रहता है, तब तक दादी जी की दो सामायिक आ जाती है। हमारे संस्कार है कि सामायिक करो और कर्म की निर्जरा करो, सामायिक करो और आश्रव से बचो। इस तरह से सामायिक के कई फायदे बताए गए हैं, आपके सामने पढ़ के सुनाने वाले हैं। एक सामायिक में कितना फायदा होता है। एक सामायिक करते हैं उसके अंदर अठारह पाप हमारे बंद हो जाते हैं। प्राणातिपात, मूर्छावाद, दत्तादान, अठारह पाप बंद हो जाते हैं। एक सामायिक करते हैं तो किसी प्रकार का कोई कर्म बंध हमारे द्वारा होता नहीं है। कहने के लिए एक सामायिक है, अड़तालीस मिनट की सामायिक है, पर वो इतना ज़्यादा सामायिक की कमाई परिकमनारी पूंजी। सामायिक की जैसी कोई कमाई नहीं है। सामायिक तो हर एक व्यक्ति को करनी ही चाहिए और ख़ास तौर पर उसके साथ अपने नवकार मंत्र की माला और तब जब तक कुछ नहीं खाऊ पीऊ तब तक चौविहार के पचकान, दो बातें अगर सामायिक के साथ कर ले तो देखते देखते कितनी कमाई थेम्बे थेम्बे तले साचे। इस तरह से कई प्रकार की हमारी हमारा फायदा सामायिक के द्वारा हो सकता है। भगवानों, सामायिक संकट मोचन होती है, संकट को भगाने वाली होती है। गगराना नाम के प्रज्ञा जी ने आपको बताया है, गगराना नाम का गांव था, वह हमारा साहब पधारे हुए थे और उधर से समाचार आया आए कि तुम्हारे गांव में कब डाका डालने के लिए हम लोग आने वाले हैं। सारा गांव घबराने लग गया, सारे बनिए घबराने लग गए, अब क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा। जिसने उसने अपना अपना धन जहाँ वहाँ छुपाना था छुपा के रख दिया।
और महाराज साहब के पास लोग आए, महाराज साहब सकाळी डाकू आईल आपला गाव में, सकाळी आपला अठे डाकू आवणार है, आपे कई करा। महाराज साहब ने कहा खाली सामायिक लेके बैठ जाओ, सब यहाँ आओ और सामायिक लेकर के बैठ जाओ। सब वहाँ गए और तीन तीन सामायिक पचक ली, सामायिक उन्होंने कर ली। सामायिक के वाइब्रेशन तैयार हुए। वो डाका डालने के लिए लोग आए थे, दरोडेखोर, वो डाकू आए थे। वो पहले वेशी होता थे, होती थी गांव में, इधर एक वेशी और उधर एक वेशी। तो वेशी में से अंदर आए और अंदर आने के बाद उनकी भावना ही बदल गई, वाइब्रेशन सारे चेंज हो गए उनके। काहे के लिए किसी का ताला तोड़ना, काहे के लिए किसी का धन इकट्ठा करना, नहीं चाहिए हमको कुछ। ऊँट पे आए थे और जैसे इस वेशी में से आए उस वेशी में से बाहर चले गए।
निकल गए,
किसी का ना ताला तोड़ा ना किसी के घर चोरी। सच्चा बना हुआ प्रसंग है। गगराना नाम के गांव में महाराज साहब ने कहा था सामायिक लेके बै-, सामायिक के अपने वाइब्रेशन होते हैं, वो वाइब्रेशन बहुत ज़्यादा काम करते हैं। भगवानों, हमें भी आज हमारी आश्रय भावना कहने आई है कि मोह के वश होकर के कोई गलत काम मत करना। मोहाची मदिरा न्यारी, बोला
मोहाची मदिरा न्यारी,
विषयांची फक्त चाकरी,
विषयांची फक्त चाकरी,
हा डाव तुझा
घडोघडी फसणारा, तू ऐक भावना बारा,
तू समज मना
विचार करुनी पाही, तव जीवलग कोणी नाही, तुझ सोडविना मात पिता धनदारा, तू ऐक भावना बारा।
ये बारह भावना का चिंतन हमारे करने की आदत अगर पड़ जाए, अंतिम समय में भी अगर हमको ये बारह भावना याद आ जाए तो हमारी गति उल्टी के सीधी होते देर लगने वाली नहीं है। हमारी गति जो नीचे वाली होने वाली तो ऊपर वाली होगी, कुछ भी हो सकता है। सामायिक में फायदे ही फायदे हैं, नुकसान कुछ नहीं, खाते पीते मुक्ति। इस तरह के सामायिक की साधना सभी को करनी चाहिए। इस समय एक अगस्त को ये लोग जन्मदिन मनाने वाले हैं।
सामायिक
हमने और कुछ नहीं मांगा, हमको वस्तु तो चाहिए नहीं आपके घर की। आप लोग हमारे आजू बाजू में गले तक हम भरे हुए हैं, किसी बात की कोई इच्छा हमारे मन में है नहीं, किसी चीज़ की हौस हमको है नहीं।
नहीं,
आप अगर सामायिक करोगे, सामायिक की निर्जरा का फल आपको मिलेगा और दलाली हमको प्राप्त होगी। वो बहुत बड़ी गिफ्ट हमको आप लोगों से मिली है। ऐसा समाधान हमको होगा। आज हमारी सभा में आदिनाथ का मंडल आया हुआ है।
खड़े हो जाए।
आदिनाथ वाले सब खड़े हो जाए। आदिनाथ की बहुएं सारी है, क्लास लेती है, पढ़ाई करती है, पढ़ाई कराती है और सुशील बहुमंडल है ये।
सुशील बहुमंडल
और ये आज हमारे यहाँ पे हमारे
वर्धमान प्रतिष्ठान में आए हैं।
हमारी प्र
वर्धमान प्रतिष्ठान में पहुंची है। उनके आने से हमारे सभा की शोभा बढ़ी है, सभा की शक्ति बढ़ी है, समाज सभा की समझ बढ़ी है। इनके आने से हम प्रसन्न हैं, हमारा संघ प्रसन्न है और सारे लोग भी आपको देख करके प्रसन्न हो रहे हैं। आपकी प्रसन्नता इसी तरह से बढ़ती रहे, इसी भावना के साथ कहते।
हर्ष हर्ष। ये सारे जन्मदिन के उपलक्ष्य में आई है बहनें। ये जो मंडल आया है ना, जन्मदिन के उपलक्ष्य में आया है। एक तारीख को समय मिलेगा नहीं, इतनी होशियार है पूना की बहनें। और जिसमें इनका नाम है सुशील बहुमंडल, आदिनाथ सुशील बहुमंडल, सुशील नाम माताजी मार साहब का, जिन्होंने ऐसे Preeti sudhaji जैसे रत्न को जन्म दिया, उन्हीं का नाम इन मंडलों को दिया है। उनके नाम से ऐसे कम से कम सत्तर अस्सी मंडल, इक्यासी मंडल चल रहे हैं। जयस्मिता जी के पास पूरी जानकारी होती है। इक्यासी मंडल चल रहे सुशील बहु मंडल के नाम से।
कलकत्ता तक, कलकत्ता तक हम लोग गए, तब 20-20 किलोमीटर रोज का चलते थे हम, और कलकत्ता तक पहुँचे, वहाँ भी सुशील मंडल हमने स्थापित किया हुआ है।
ना।